दोस्तों आसूस का A15 laptop जो है, पहले ही मैंने उसको जो अनबॉक्स किया था, जो 2021 का Ryzen 7 का मॉडल था, जो RTX 3060 के साथ आया था। इंडिया में शायद से सबसे पहले मैंने ही वीडियो डाला था, बट उसके बाद जो है लैपटॉप्स नहीं आया A15 का। बट अभी जो है फिलहाल एक लैपटॉप लॉन्च हुआ है RTX 3050 के साथ, और यहाँ पे जो पुराना प्रोसेसर जो यूज़ किया गया जो कि 4000 सीरीज का प्रोसेसर है Ryzen 7 4800H, तो आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, स्पेक्स क्या है वो सारी चीज़ें बात करेंगे यहाँ पर, क्योंकि asus tuf a15 मैं यूज कर चुका हूं तो इस पर टिप्पणी दे सकते हैं। तो लास्ट तक वीडियो को देखना आपके लिए इंटरेस्टिंग हो सकता है। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. अगर मेरा चैनल आपको पसंद आता है देख लो कंटेंट, उसके बाद लाइक सब्सक्राइब करके जा सकते हो, फिर वापस आ सकते हो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ। देखो यहाँ पे asus tuf a15 की बात करते हैं तो ये वाला लैपटॉप जो है बहुत ही फेमस बजट लैपटॉप कहा जाता है, जो कि gaming laptop की दुनिया में है, और यहाँ पे थोड़ी बहुत हीटिंग के लिए भी जाना जाता है। बट देखो यार, हीटिंग को अगर साइड में रखते हैं और हीटिंग प्रायोरिटी हम लोग नहीं देते, क्योंकि आपको बजट में भी चीज़ चाहिए, आपको एक बहुत ही ज़्यादा सारे स्पेक्स वहाँ पे होनी चाहिए सबसे टॉप नॉच, वो ऐसा तो होता नहीं है। तो यहाँ पे इस वाले लैपटॉप में हमें क्या क्या देखने को मिलता है। फर्स्ट चीज़ जो है एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर, जो मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव लगा। अभी जितने भी RTX 3050 के लैपटॉप आप उठा के देख लो, 85,000 से स्टार्ट होता है या फिर 80,000 से स्टार्ट होता है, आप मान के चल सकते हो। और वहाँ पे मिलता है कि आप लोग को वहाँ पे 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर मिलता है, जो कि 5000 सीरीज की है, मैं मानता हूँ कि Ryzen 5 5600H, तो ये वाला आपको मिल जाएगा इस बजट के साथ along with RTX 3050 graphics. But यहाँ पे आपको मिल रहा है Ryzen 7, जो कि आप लोग को यहाँ पे 8 कोर 16 थ्रेड्स प्रोवाइड करता है। जो लोग वीडियो एडिटिंग करते हो, VFX में कुछ काम वगैरह करते हो, और यहाँ पे आप लोग बहुत ही हैवी जो इंजीनियरिंग के एप्लीकेशन होती है, एरोनॉटिकल साइंस की जो डिजाइनिंग एप्लीकेशन वगैरह होती है, वो सारी यूज करते हो, तो आप जो इस लैपटॉप को 100% कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि ये हैवी लोड के लिए बहुत ज़्यादा सही होने वाला है। इसकी जो मल्टी थ्रेडिंग की परफॉर्मेंस आपको मिलेगी वो तो बहुत सही मिलेगी, सिंगल कोर में भी अच्छा खासा काम कर देगा। साथ ही साथ मिलती है आप लोग को यहाँ पे RTX 3050। But यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पे TGP कितना होगा ये मेंशन बिल्कुल ही नहीं किया उन लोगों ने, बट होपफुली ये 70 अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है, बट 70 होना नहीं चाहिए इस बजट पॉइंट के अकॉर्डिंग। मुझे लगता है कि यहाँ पर 55 प्लस 5 वाट की डायनेमिक बूस्ट यहाँ पे मिल सकती है, जो कि 60 वाट की मैक्स TGP। But hopefully ये TGP जो अच्छी साइड में हो, 40 वाट की ना हो यार, ये मैं दुआ करता हूँ। बट स्टिल अभी तक कंफर्म नहीं हुआ, मैं बहुत जगह पे खोजने की ट्राई की है बट यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं मिला कि कितना TGP यहाँ पे होने वाला है। तो होपफुली 55 या फिर 60 TGP हो सकता है, ये मैं भी कंफ्यूज्ड हूँ। तो अगर आप लोग किसी को पता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, आपका कमेंट जो मैं पिन कर दूंगा। ओके, तो यहाँ पर ये चीज़ है। तो RTX की कैपेबिलिटीज आप लोगों को थोड़ी बहुत मिलेगी, चार GB में क्या ही उखाड़ लोगे, बट यहाँ पे आप लोग डीएलएसएस का फ़ायदा उठा सकते हो, अगर गेमिंग वगैरह करते हो तो कर सकोगे, तो ये चीज़ सही है। तो अगर आपको इसकी परफॉर्मेंस जाननी है तो आप लोग मेरी जो एसर नाइट्रो 5 का वीडियो है रिसेंटली मैंने पोस्ट किया था 3050 के साथ, वो देख सकते हो। बट वहाँ पे टीजीपी था 70 वाट की, तो अगर यहाँ पे भी 70 वाट दे देता है तो सोने पे सुहागा यार। बट डाउट है ये चीज़, वो चीज़ बाद में हम लोग कंफर्म कर लेंगे। बट वहाँ पे जो है आप लोग को आरटीएक्स की कैपेबिलिटीज थोड़ी बहुत मिलेगी, जो कि ना के बराबर ही काम करेगा, उतना ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं होता है आपको। बट डीएलएसएस का भरपूर फायदा आप उठा सकते हो वाइल you are gaming, तो वो चीज़ है। और अलग कैपेबिलिटीज़ में जैसे ग्राफिक्स रेंडरिंग वगैरह कुछ करते हो तो उस पर जो है ये बहुत आसानी से काम करेगा। चार जीबी की आप लोग को यहाँ पे अच्छी खासी ग्राफिक्स देखने को मिलती है, जो वो सब टास्क जो आसानी से हैंडल कर लेगा। अभी और स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो देखो आठ जीबी की आप लोग को रैम मिलती है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की, साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग उसको अपग्रेड कर सकते हो अप टू थर्टी टू जीबी। तो स्टोरेज में आप लोग को पाँच सौ बारह जीबी की एनवीएमई एसएसडी देखने को मिल जाए, जो कि पीसीआई थ्री पॉइंट ओ की एसएसडी है, जो कि आप लोग को अच्छा खासा स्पीड दे रहा है। और साथ ही साथ आप लोग को एडिशनल जो है स्लॉट देखने को मिलती है, जहां पे आप लोग डायरेक्टली उसको अपग्रेड कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी एचडीडी स्लॉट नहीं है, यहाँ पे एसएसडी स्लॉट ही आपको मिल जाती है। अभी बात करें डिस्प्ले की, 15.6 इंच की फुल एचडी आईपीएस लेवल की डिस्प्ले है और यहाँ पे आप लोगों को 45% की एनटीएससी देखने को मिलती है। यहाँ पे एक्सपेक्ट मत करना 100% एसआरजीबी, यहाँ पे एसआरजीबी रेशियो में अगर कन्वर्ट करते हो तो 63 टू 64 परसेंट की एसआरजीबी रेशियो आपको मिल जाती है, जो कि एडिक्वेट है। अगर आप लोग नॉर्मल टास्क करते हो कोई भी दिक्कत नहीं। अगर आप लोग डिजाइनिंग पर्पस के लिए यूज करना चाहते हो तो you can always connect a hundred percent S R G B monitor via your H D M I and enjoy, जिसके अंदर आप लोगों को हंड्रेड परसेंट एसआरजीबी वगैरह देखने को मिल जाती है। तो ये चीज़ है। बाकी अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ उसी का डिस्प्ले यूज करें तो इसको इग्नोर कर सकते हो। बट यहाँ पे अगर आप लोग गेम्स वगैरह खेलते हो तो उस पर कुछ दिक्कत नहीं है। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की आप लोग को डिस्प्ले मिलती है, साइज वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। तो हाई एफपीएस गेम्स वगैरह खेलोगे तो नो टेंशन, आपको कोई भी झमेला यहाँ पे नहीं आएगा। उसके बाद बात करते हैं बैटरी की, तो बैटरी देखो यहाँ पे as per Amazon specification 90 watt hour की बैटरी है यार। यहाँ पे चार सेल की बैटरी मिलती है। ऐसे आपको 180 वाट की एसी अडाप्टर देखने को मिलती है फॉर चार्जिंग, जो कि सही है। और यहाँ पे आपको बैटरी बैकअप अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी इस वाले लैपटॉप के साथ। और यहाँ पे एच डी वेबकैम है। और एडिशनल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो सारे पोर्ट्स अवेलेबल है। यहाँ पे R J forty five port चाहिए आपको मिल जाएगा। उसके बाद यूएसबी पोर्ट भर भर के यहाँ पे दिया है, 3.0 की पोर्ट, टाइप सी का एक पोर्ट, तो सारे पोर्ट्स यहाँ पे अवेलेबल है, इस पर कोई भी दोहराए नहीं है। तो यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे आरजीबी बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिल जाएगी, जो कि जैसे कि आप लोगों को प्रीवियस मॉडल में देखने को मिल रहा था वैसा ही देखने को मिलता है। और यहाँ पे asus TUF A15 का कौन सा चैसिस यूज किया गया ये पता क्यों नहीं चल रहा है। यहाँ पे जितने भी पिक्चर्स है उसके अंदर जो है यहाँ पर कहीं पर मेंशन नहीं है कि यहाँ पे बैक पैनल कैसा होने वाला है। शायद से ये 2020 वेरिएंट का ही अपग्रेडेड वर्जन है with upgraded GPU, I don't know. But यहाँ पे रफ एंड टफ आप लोग को जो है बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे जो है हीटिंग इशू की अगर बात आती है तो यहाँ पे देखो जो टेक्नोलॉजी पहले आसूस यूज करते थे उसके बाद 2021 में अपग्रेड किया, उतना सिग्निफिकेंट जो है डिफरेंस देखने को हमें नहीं मिलता है। तो वो जो है झेल लेता है, वो झेलने के लिए बना है ये प्रोसेसर, तो टेम्परेचर झेल लेगा। साथ ही साथ इसको जो आप लोग अंडर वोल्ट कर सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पे अगर एसी रूम में यूज़ करते हो या फिर कूलिंग पैड वगैरह लगा के यूज़ करते हो तो आसानी से इसको आप लोग यूज़ कर पाओगे। उसके बाद कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ 5.1 की सपोर्ट आप लोग को मिल जाएगी, उस पर कोई दोहराई नहीं, इस पर कोई भी आप लोग को दिक्कत नहीं आने वाला। और यहाँ पे जो स्पीकर वगैरह है वो टू वाट की आप लोग को स्पीकर देखने को मिले, डीटीएस ऑडियो की सपोर्ट है, तो ऑडियो क्वालिटी ठीक है, बट छोटे स्पीकर में क्या ही आपको आउटपुट मिलेगा, तो डिसेंट स्पीकर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। वेट इसकी 2.30 केजी के आसपास है और यहाँ पे आप लोगों को बंडल जो है विंडोज 10 तो आपको मिल ही जाता है, साथ अपग्रेड ऑप्शन है, बाद में आप लोग विंडोज 11 में अपग्रेड कर सकते हो। साथ इसके प्राइस की बात करें तो 97,000 इसकी एमआरपी है। अगर आप लोग ध्यान देते हो तो एमआरपी 97,000 समथिंग है, बट अभी आप लोग को ये 75,000 में देखने को मिल रहा है। नो डाउट इसका प्राइस जो है थोड़ा हाई करेगा आसूस, ये लिख के रख सकते हो आप कि 80,000 क्रॉस इसका प्राइस होने वाला है, बट अभी इंट्रोडक्टरी प्राइस थोड़ा कम है। अगर आप लोग कंसीडर करना चाहते हो तो कर सकते हो। मैंने सारी चीज़ें बता दी किन लोगों को लेना है किन लोगों को नहीं लेना है। आपको अगर कुछ चीज़ कंसर्न है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और किसी को अगर टीजीपी बताओ तो ज़रूर मुझे बता देना, कंफर्म टीजीपी, क्योंकि मेरे पास और कुछ काम था तो मैं इसीलिए अभी इसके ऊपर देख नहीं सकता। तो आप लोग हेल्प ज़रूर करना, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना इसकी टीजीपी अगर आपको पता है। ये रहा दोस्तों छोटा सा वीडियो जो कि asus tuf a15 के ऊपर था, जो कि नया रिसेंटली लॉन्च हुआ है, पुराने प्रोसेसर और नए जीपीयू के साथ। आई होप ये कॉम्बिनेशन तगड़ा लगा आपको, मुझे तो पर्सनली तगड़ा लगा। लेकिन इसका एमआरपी जो है 97,999 ऐसा लिखा है और वहां पे जो है आपको अभी के टाइम में 75,000 में मिल रहा है। तो ये वैरी करता है फ्रॉम टाइम टू टाइम, हमारे हाथ में कुछ नहीं होता। आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर सकते हो यार। मिलते किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.